नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोशन और आप देख रहे हैं GK affairs YouTube चैनल। दोस्तों, इस चैनल पे आपको प्रीवियस ईयर पेपर का डिस्कशन और साथ ही साथ General Awareness की तैयारी करवाई जाती है, तो आप लोग जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस रखिए। दोस्तों, GK/GS के रामबाण का सीरीज का एक तैंतीसवां लेक्चर लेकर हम हाजिर हैं। दोस्तों, इसमें हम प्रीवियस ईयर पेपर का डिस्कशन करते हैं जो कि आने वाले एग्जाम जैसे dfccil का C B T two, cgpdtm जो कैंसिल हो चुका है इसका फिर से एग्जाम होगा, ssc je सभी में इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि हम इसको टी सी एस स्पेशल रखने की कोशिश करते हैं। और देखिए, इसका pdf आपको हमारे telegram चैनल पे मिल जाता है जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में है, इसको ज्वाइन कर लीजिए। और देखिए, आपके पास भी कोई भी एग्जाम का question paper होता है तो gkaffairs25@gmail.com पे भेज सकते हैं ताकि उसको भी हम यहाँ पर डिस्कस कर सकें। तो देखिए, क्वेश्चन नंबर हम कितने पे पहुंच चुके हैं, तो चार सौ इक्यासी नंबर क्वेश्चन पे पहुंच चुके हैं। और किस एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था, तो N H P C J E में Mechanical में, जो कि छः अप्रैल दो हज़ार बाईस को सेकंड शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें था कि फुटबॉल में प्रयुक्त होने वाली जो प्रौद्योगिकी है यानी कि टेक्नोलॉजी है वी ए आर। तो दोस्तों वी ए आर का पूरा रूप जो है पूछा गया है, तो इसका है वीडियो असिस्टेंट रेफरी। करेक्ट उत्तर इसका दोस्तों ए सही होगा। ध्यान रखिएगा, इंग्लिश में ही इसी तरह से याद रखिएगा, वी ए आर का फुल फॉर्म होता है वीडियो असिस्टेंट रेफ-, रेफरी। जिस तरह से जो है आपको क्रिकेट में थर्ड अंपायर यानी कि जो है आपको जो है अम-, अंपायर रिव्यू सिस्टम होता है डी आर एस, यानी कि तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है। उसी तरह से फुटबॉल में जो है डिसीजन को रिव्यू करने के लिए वी ए आर का प्रयोग किया जाता है। तो वी ए आर है क्या है, तो वीडियो, वीडियो असिस्टेंट रेफरी, इस तरह से इसको ध्यान रखिएगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पुष्कर मेले को और किस नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों पुष्कर मेले को यहाँ पर ऊँट मेला यानी कि कैमल फेयर के नाम से भी जाना जाता है। तो करेक्ट उत्तर इसका ए सही होगा, इसको जरूर ध्यान रखिएगा। अब देखिए ये मेला लगता कहाँ है, तो दोस्तों पुष्कर अजमेर में ये लगता है, यानी कि पुष्कर स्थान है अजमेर में, राजस्थान में। ये पाँच दिन तक चलने वाला ये मेला है, पाँच दिन तक दो-, दोस्तों इसको ध्यान रखिएगा। और एक कार्तिक महीने में, जो हिंदी माह कार्तिक है, तो उसी कार्तिक महीने में ये पाँच दिनों तक चलने वाला मेला है जो कि पुष्कर अजमेर राजस्थान में इसको जो है मनाया जाता है। और जिसको ऊँट जो है फेस्टिवल के रूप में भी इसको मनाते हैं, ऊँट मेला, इसको जरूर ध्यान, ध्यान रखिएगा पुष्कर मेले का। अब देखिए क्वेश्चन है कि शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार निम्नलिखित में से किस संगठन द्वारा दिया जाता है। तो क्या है कोई अवार्ड, क्या, क्या नाम क्या है, शांति स्वरूप भटनागर है। तो देखिए Shanti Swarup Bhatnagar C S I R that is a council of scientific and industrial research के द्वारा दिया जाता है, तो इसको ध्यान रखिएगा। और फर्स्ट अवार्ड इस दिया गया था उन्नीस सौ अंठावन में, उन्नीस सौ अंठावन में दिया गया था, इसको जरूर ध्यान रखिएगा। तो ध्यान रखिएगा ये विज्ञान के क्षेत्र में दिया जाने वाला अवार्ड है शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार। अब देखिए सी एस आई आर की स्था-, स्थापना की बात करते हैं तो इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बयालीस में, उन्नीस सौ बयालीस में इसकी स्थापना हुई थी। और इसके अध्यक्ष होते हैं भारत के प्रधानमंत्री, तो भारत के प्रधानमंत्री इसके अध्यक्ष होते हैं, इसको भी ध्यान रखिएगा।
उसके देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सी मिट्टी कपास उगाने के लिए, देखिए जैसे ही आप पढ़िए कपास उगाने के लिए तो आपको ध्यान जाना चाहिए कि ये काली मिट्टी होता है। फिर भी एक बार पूरा पढ़ लेते हैं कि कपास उगाने के लिए आदर्श है जो लावा प्रवाह से बनी है। किससे प्रवाह से बनी है? तो made up of extremely fine और ये लावा फ्लो के कारण बनी है। यह महीन चिकनी मिट्टी है और गर्म मौसम के दौरान इसमें गहरी दरारें पड़ती है और इसमें जो है पानी स्टोर करने की भी क्षमता अधिक होती है। तो इसको ब्लैक सॉइल यानी कि आपको रेगुर मिट्टी भी इसको बोला जाता है। तो इसको ध्यान रखिएगा, काली मिट्टी को रेगुर मिट्टी भी बोला जाता है, जो कि कपास के उत्पादन के लिए अत्यधिक महत्वपूर्ण है। इसको जरूर ध्यान रखिएगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रकाश संश्लेषण के दौरान कौन सी गैस जो है अवशोषित होती है। तो देखिए ध्यान रखिएगा, अवशोषित कौन सी गैस होती है? तो दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड अवशोषित होती है, तो इसको जरूर ध्यान रखिएगा। करेक्ट उत्तर इसका डी सही होगा। तो कार्बन डाइऑक्साइड अवशोषित होती है और प्लांट जो फोटोसिंथेसिस यानी कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है, इसमें सनलाइट को बदलती है केमिकल एनर्जी में। ध्यान रखिएगा, सनलाइट को यहाँ पर केमिकल एनर्जी में बदलती है in the presence of chlorophyll. तो ध्यान रखिएगा, क्लोरोफिल की मौजूदगी में यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि सनलाइट को कन्वर्ट किया जाता है केमिकल एनर्जी में, तो इसको जरूर ध्यान रखिएगा फोटोसिंथेसिस की क्रिया में, और इसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस का अवशोषण किया जाता है। उसका देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नाबार्ड क्या है। देखिए कई बार इसमें एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं, इसके फुल फॉर्म ही पूछे गए हैं। तो National Bank for Agriculture and Rural Development इसका फुल फॉर्म होता है। National Bank for Agriculture and Rural Development इसका नाम है, इसको जरूर ध्यान रखिएगा। ये एक डेवलपमेंट बैंक है। कैसा बैंक है? तो development bank that is a Vikas bank है। तो करेक्ट उत्तर इसका बी सही होगा। अब देखिए इसकी स्थापना जो है एक कमेटी के आधार पे हुई थी। अब कमेटी का गठन किया गया था 30 मार्च, ध्यान रखिएगा 1979 को। 30 मार्च 1979 को यानी कि उन्नीस सौ उनासी को इसका, इस कमेटी को गठन किया गया था शिवरमन समिति के नाम से। ध्यान रखिएगा इसका जो चेयरमैन थे वो शिवरमन जी थे, तो उन्हीं के नाम पे शिवरमन समिति माना जाता है। तो ध्यान रखिएगा शिवरमन समिति के अनुशंसा के आधार पे ही 12 जुलाई उन्नीस सौ बिरासी को इसकी स्थापना की गई। ध्यान रखिएगा ये डेट इंपॉर्टेंट है, 12 जुलाई उन्नीस सौ बिरासी को, उन्नीस सौ बिरासी की इसकी स्थापना हुई और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो मुंबई में स्थित है। ध्यान रखिएगा मुंबई में इसका जो हेडक्वार्टर स्थित है, इसको भी ध्यान रखिएगा। अब देखिए क्वेश्चन है कि किसी वस्तु की जड़ता को उसके किसके द्वारा मापा जा सकता है? तो द्रव्यमान के द्वारा मापा जा सकता है। तो करेक्ट उत्तर इसका डी सही होगा, यानी कि the inertia of an object can be measure by its mass. तो करेक्ट उत्तर इसका डी सही होगा, इसको ध्यान रख लीजिएगा। उसके देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महामस्तकाभिषेक इसका मतलब क्या है दोस्तों? महामस्तकाभिषेक का तात्पर्य क्या है?
तो दोस्तों इसका जो तात्पर्य है वो आपको ध्यान रखना, जैन प्रतिमाओं का अभिषेक बड़े पैमाने पर हुआ है। तो करेक्ट उत्तर इसका ये सही होगा, यानी कि anointment of the Jain images held on a large scale. Correct उत्तर इसका ए ध्यान रखिएगा, जैन प्रतिमाओं का अभिषेक बड़े पैमाने पर हुआ है, तो यही है महामस्तकाभिषेक, इसको जरूर ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि समुद्र का सबसे उथला हिस्सा कौन सा है जो औसत ढाल उसका एक डिग्री है। औसत ढाल यानी कि एवरेज जो स्लोप है, ग्रेडियंट है, वो एक डिग्री है या उससे भी कम दिखता है और यह आमतौर पर बहुत तीव्र ढलान पर समाप्त होता है, लेकिन जो एंड होता है वो वेरी स्टीप स्लोप पे एंड होता है। तो उसको क्या बोलते हैं दोस्तों? तो उसको बोलते हैं कंटिनेंटल शेल्फ, यानी कि महाद्वीपीय शेल्फ इसको बोलते हैं। तो करेक्ट उत्तर इसका सी सही होगा। इसको जरूर ध्यान रखिएगा कि समुद्र का सबसे उथला हिस्सा जो औसत ढाल जिसकी एक डिग्री या उससे भी कम होती है और यह आम तौर पर क्या होता है, बहुत तीव्र ढलान पे समाप्त होती है, उसको महाद्वीपीय शेल्फ यानी कि कंटिनेंटल शेल्फ उसको बोलते हैं। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तमिलनाडु सरकार ने सुधारवादी नेता ई वी रामास्वामी की जयंती को किस प्रकार मनाने का निर्णय लिया है? तो नाम क्या है? ई वी रामास्वामी। इनको जो है थनथई पेरियार के नाम से भी जाना जाता है। इनका पूरा नाम था ई वी रामास्वामी पेरियार। इसको, इनको जो है थनथाई पेरियार भी बोला जाता है। ये एक सुधारवादी नेता थे। ध्यान रखिएगा तमिलनाडु सरकार ने इनके जन्म दिवस को यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि कौन से दिवस में मनाने की घोषणा की है। तो सामाजिक न्याय दिवस, that is a social justice day के रूप में मनाने का फैसला किया गया है। करेक्ट उत्तर इसका बी सही होगा। अब देखिए कब, तो 17 सितंबर को। तो 17 सितंबर को इस इनके जन्म दिवस को सोशल जस्टिस डे यानी कि सामाजिक न्याय दिवस मनाने का 17 सितंबर को नरेंद्र मोदी का भी जो है जन्मदिन होता है। जो अपने भारत के प्रधानमंत्री हैं उनका जन्मदिन भी 17 सितंबर को ही होता है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सम्राट जो है अशोक के समय लड़ा गया एक महत्वपूर्ण युद्ध था? तो देखिए कलिंग युद्ध, इससे जो है कोई जो है वाकिफ नहीं होगा, ऐसा नहीं हो सकता। तो कलिंग युद्ध जो है दो सौ इकसठ, दो सौ बासठ, दो सौ इकसठ ईस्वी में लड़ा गया। दो सौ बासठ से लेकर दो सौ इकसठ बीसी यानी कि before the birth of the Christ यानी कि ईसा पूर्व में लड़ा गया था और इसमें अशोक की जीत हुई थी। और इसी युद्ध के जीत के बाद जो है अशोक जो है बौद्ध धर्म जो है अपना लिए थे और जो यहाँ पर कलिंग विजय का जिक्र है वो तेरहवें शिलालेख में मेंशन किया गया है। ध्यान रखिएगा जो थर्टींथ शिलालेख है यानी कि उसमें जो है कलिंग विजय का जिक्र किया गया है। उसका देखिए पानीपत की प्रथम लड़ाई 1526 ईस्वी में बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में हुआ था, जिसमें बाबर की जीत हुई थी। उसका देखिए हल्दी घाटी का जीत यानी कि बैटल ऑफ हल्दी घाटी कब लड़ा गया था? तो ध्यान रखना है दोस्तों, बैटल ऑफ हल्दी घाटी 18 जून 1576 को, 1576 को लड़ा गया था। अकबर और जो राणा ऑफ मेवाड़ महाराणा प्रताप के बीच में, जिसमें अकबर की जीत हुई थी। उसके देखिए बैटल ऑफ पुल्ललूर, तो बैटल ऑफ पुल्ललूर ये तमिलनाडु में लड़ा गया था, जिसमें जो है आपको ध्यान रखना है 618 से लेके 619 ईस्वी के बीच में लड़ा गया था, जिसमें पुलकेशिन द्वितीय और महेंद्र वर्मन फर्स्ट के बीच में लड़ाई हुई थी, जिसमें पुलकेशिन द्वितीय की जीत हुई थी। तो ये चारों लड़ाई जरूर आपको ध्यान रख लेना है, अपना नोटबुक में नोट डाउन कर लीजिए। उसके देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से दिल्ली के किस सुल्तान को इतिहासकारों ने विपरीत मिश्रण यानी कि मिक्सचर ऑफ अपोजिट के नाम से बोला है? तो यानी कि विपरीत मिक्सचर को बोला है मोहम्मद तुगलक को। तो करेक्ट उत्तर इसका सी सही होगा, इसको जरूर ध्यान रखिएगा। अब देखिए ऐसा क्यों बोला जाता है मोहम्मद तुगलक के बारे में, तो ध्यान रखिएगा ये एक्सट्रीमली हम्बल भी थे, लेकिन सेम टाइम में ये जो है अत्यधिक एरोगेंट भी थे, तो घमंडी भी थे, जो उसी समय जो है ये हम्बल भी थे, तो इसलिए इनको अपोजिट मिक्सचर बोला गया है इतिहासकारों के द्वारा। तो मोहम्मद तुगलक इसका सही उत्तर होगा। उसके देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो देखिए लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष थे गणेश वासुदेव मावलंकर। करेक्ट उत्तर इसका बी सही होगा, इसको ध्यान रखिएगा। अब देखिए एम ए अयंगर जो ऑप्शन नंबर डी में है, ये first deputy speaker of Lok Sabha थे, यानी कि लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष तो गणेश वासुदेव मावलंकर जी थे, लेकिन फर्स्ट डिप्टी स्पीकर तो ध्यान रखिएगा एम ए अयंगर थे। तो अभी सत्रहवीं लोकसभा चल रही है, जिसमें ओम बिरला जी अभी लोकसभा के अध्यक्ष हैं, इसको भी जरूर ध्यान रखिएगा। उसके देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब किसी चालक से विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है, क्या प्रवाहित की जाती है? करंट, इलेक्ट्रिक करंट प्रवाहित होती है कंडक्टर से, तो कुछ समय के बाद चालक गर्म हो जाता है, क्या होता है? हॉट हो जाता है और ऊष्मा उत्पन्न करता है। तो ऐसा किस कारण से होता है? तो दोस्तों विद्युत ऊर्जा का ऊष्मा ऊर्जा में जब रूपांतरण हो जाता है तो इस वजह से ऐसा होता है, यानी कि conversion of electric energy into the heat energy. तो इसका करेक्ट उत्तर ए सही होगा। उसके देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बामनिया छाऊ नृत्य महोत्सव निम्नलिखित में से किस राज्य द्वारा आयोजित किया जाता है? कौन सा नृत्य है? तो बामनिया यहाँ पर छाऊ नृत्य है, तो पश्चिम बंगाल में इसका आयोजन किया जाता है। तो करेक्ट उत्तर इसका डी सही होगा, इसको जरूर ध्यान रखिएगा। अब देखिए छाऊ मतलब होता है छाया, यानी कि शैडो, इसको जरूर ध्यान रखिएगा। ये एक तरह का मास्क डांस है, ध्यान रखिएगा, मास्क यानी कि मुखौटा वाला डांस है, इसको भी जरूर ध्यान रखिएगा कि बमनिया छाऊ पश्चिम बंगाल का यहाँ पर आपको ध्यान रखना है नृत्य महोत्सव है। तो करेक्ट उत्तर इसका डी सही हो जाएगा। तो दोस्तों चार सौ पंचानवे क्वेश्चन तक डिस्कस हो चुका है। इसी तरह से ये सीरीज लगातार चलती रहेगी, बस आप लोगों का सपोर्ट चाहिए, यानी कि वीडियो को लाइक करिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सो थैंक यू दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।